आप देख रहे हैं आपका अपना यूटूब चैनल जीके कलासे जुनिस सो बहतर और मैं आपके लिए लेकर आए हूँ आर पेसी असिस्टन प्रोफिसर एकजाम से जुड़िवी अपडेट अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सुस्क्राइब जरूर कीजेगा चली वी प्रेश नोट जो है यह किस से रिलेटेड है यह आर पेसी के दुवारा जो सहायक आचारी पुस्तकाले देख से एवं सारीरिक प्रसिक्सक अनुदेशक यानि पिटियाई जो परीक्से है दो जार तेबीस उससे रिलेटेड है ठीक है तो इस प्रेश नोट के अंदर आपक से डाउनलोड कर सकते हैं और साथ साथ में प्रीक्सिया से समन्दित अन्य मत्तो पुर्ण इंस्ट्रेक्शन इसमें प्रदान किये जाएंगे तो पूरा प्रेश नोट आप देखिए आयोग दुवारा सहायक आचारी पुस्तकाले देख से एवं सारीरिक प्रसिक्सक अनु म्यूजिक तबला, मिलेटरी साइन्स और म्यूजियोलोजी, म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट, सितार, सिंधी, जीनियोलोजी, गार्मेंट्स, प्रोडेक्शन एंड एक्सपोर्ड मेनेजमेंट, म्यूजिक, वायलिन की परिक्षा का आयोजन दिनांक 31-3-2-24 रविवार को प परथम परशन पत्र, एवं दोपहर, ढाई बजे से साड़े-पांच बजे तक परशन पत्र दिवित्य, अजमेर जिला मुख्याले पर किया जा रहा है, तो आर्पेसी, असिस्टेंट प्रोफेसर, ठीक है, लाइबरेरियन और पिटियाए की जो एक्जाम है, वो अजमेर जीला मुख्याले पर आयोजित की जावी है, एक्जाम जो है, वो 31 मारच रविवार पर को आयोजित की जाएगी, और ये एक्जाम 2 पारी केंद्र आयोजित की जाएगी, आपका जो फैस्ट पेपर है, उसकी एक्जाम होगी 9-12 बजे के दोरान, और जो शेकिन पेपर है, उसकी एकजाम होगी डाई बजे से साड़े पांच बजे के दोरान ठीक है तो उक्त परिक्षा में प्रतेक प्रश्ण पत्र हितू OMR उत्रपत्र के पांच वी विकल्ब को भरने के लिए 10 मिनिट का अत्रिक्त समय आपको दिया जाएगा तो यह आप सभी को पता है पहले से कि आजकल हर क्युष्ण के इंदर पांच विकल्ब दियो होते हैं और आपको अगर चारों विकल्बों में कोई भी विकल्ब जो है सही प्रतीत नहीं होता है उस सिच्वेशन में आपको इन में से कोई नहीं यह पांच वा विकल्ब जो वो बढ़ना अनिवारी होता है ठीक है तो इसके लिए आपको RPC के दुवारा 10 मिनिट का एक्स्ट्रा जो समय है वो प्रदान किया जाता है ठीक है उक्त परिक्षया के प्रवेश पत्र दिनांग 28 मार्च 2024 को IO की विवस साइट एवं SSO पोल्टल पर अप्लोड किये जाएंगे अता है अब्यार्थी यह था सिक्र समया अंतरगत प्रवेश पत्र डाउनलोड कर लें तो आपके जो एड्मिट कार्ड है एकजाम के लिए जो एड्मिट कार्ड है वो किस तारिक से आप डाउनलोड कर सकते हैं 28 मार्च 2024 से ठीका IO की जो ओफिशिल विवस साइट है या फिर अपने जो SSO पोल्टल है इनमें से किसी में इससे भी आप जो है अपने एड्मिट का डाउनलोड कर सकते हैं परिक्ष्या केंदर पर किसी भी परिक्ष्यार्थी को परिक्ष्या प्रारंब होने के 60 मिनट पूर्व तक ही प्रवेश दिया जाएगा इसके पस्चात किसी भी परिक्ष्या अर्थी को परिक्ष्या केंदर पर प्रवेश नहीं दिया जाएगा अत कि सुरक्षया जांच एमम पहचान का कारी समय पर पूरण होसके देरी से आने पर तलासी में समय लगने के कारण परीक्षया में सामिल होने से वंचित हो सकते हैं अता समय पर उपस्तित होना सुनिश्चित करें तो यह जो इस्ट्रेक्षन है इसको आपको भी सेश रूप से पालन करना है आपको एक्जाम सेंटर पर साट मिनट पहले एक गंटा पहले आपको उपस्तित हो जाना है क्योंकि एक गंटा पहले फिक्स जो एक्जाम सेंटर का में गेट होगा वो बंद कर दिया जाएगा उसके बाद में अगर आप दो मिनट भी लेट है तो भी आप चा की समस्या हो सकती है ठीक है तो आपको उसके इसाब से जो है प्रियाप्त समय लेकर के और सेंटर पर उपस्तित होना है आप हर बार अख़बारों के अंदर पड़ते हैं कि exam के बाद में अख़बारों में आख़बारों में social media पर न्यू जाती कि फला सेंटर के उपर ब्यार्थी जो है दो मिनट लेट हुए थे पांच मिनट लेट हुए थे और उनको प्रवेश नहीं दिया गया ब्यार्थियों ने काफी विनती की काफी यातना की कोई ब्यार्थी रोने भी लग जाते हैं तो आपके साथ इस प्रकार की जो गटना है वो नहीं हो इसके लिए आपको इस चीज का विसेश रूप से द्यान रखना है एक गटा पहले आपको जो है सेंटर पर पहुंच जाना है ठीक है इसके अलावा और मत्तुपर इंस्ट्रेक्शन देखिए ब्यार्थी अपना प्रवेश पत्र आयो की यह जो ओफीसियल विवसायट है यहां पर आपको admit card link के ऊपर जाना है और वहां पर आपको जो है अपना application number लिखना है और date or birth लिखनी है और जो capture है वो फिल अप करना है उसके बाद में आप अपना एडमिट कार्ड जो डाउनलोड कर सकते हैं आप इमितर पर जा करके भी अपने application number और date or birth जो बता करके अपना एडमिट कार्ड जो डाउनलोड कर सकते हैं साथ ही अब्यार्थी यह जो अफिशिल विवस्थायत है यहाँ पर लोगिन करके सिटीजन एपस में उपलब्द रिक्रूटमेंट पोर्टल लिंक का चैन कर भी समंदित परीक्षिया का प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं ठीक है अब जो मत्तुपुन बात वो सुनिया आप अब्यार्थी परीक्षिया के अंदर पर पहचान है तो मूल आधार कार्ड रंगीन प्रिंट लेकर के उपस्तितों इस चीज का भी आपको विशेश रूप से द्यान रखना है कि आपको एडमिट कार्ड के साथ में और क्या लेकर के जाना है अपना रंगीन जो है देटो बर्त का वर्स लिखा हुआ है वो आधार कार्ड वेलिड नहीं होगा इसलिए इस चीज का भी आपको विशेश रूप से द्यान रखना है ओरिजिनल आधार कार्ड रेना है रंगीन प्रिंट के अंदर होना चाहिए उर्स पर डेटो बर्त आपकी पूरी लिखी हु प्रवेश अनुमत किया जा सकता है मूल फोटो युक्त पहचान पत्र के अभा में अभ्यार्थी को केंदर पर प्रवेश नहीं दिया जाएगा अभ्यार्थी परिक्ष्या है तो प्रवेश पत्र के साथ जारी आवश्यक अनुदेशों का अवलोकन अवश्य कर लेए तो इन केस अगर आपके पास में मूल आदार कार्ड रंगीन प्रिंट के अंदर नहीं है या फिर जिसके उपर पूरी डेटो बर्थ नहीं लिखी हुई है ऐसा आदार कार्ड आपके पास में है तो आपको क्या करना है आपको अन्य जो ओरिजिनल डोकुमेंट से जिसके अंदर driving license ठीक है आपका passport अगर आपके पास है और या फिर water ID मत दाता पहचान पत्र इन में से कोई भी document साफ रंगीन sorry original लेकर के जो आपको उपस्तित होना है और एक आपको मेरी तरफ से और सला है कि जो भी आप original ID लेकर के जा रहे हैं उसका एक photoprint यानि photocopy जो आपको जरूर लेकर के जानी है क्योंकि कई exam center वाले विशेश कर private exam center वाले जो होते हैं वो admit card के साथ साथ में और आधार card या जो भी आप documents लेके जा रहे हैं ID के रूप में उसकी photocopy वो साथ मांगते हैं ठीकर अपने पास सबूत के रूप में रखने के लिए तो एसी स्तती में अगर आपने मालोब photocopy नहीं करा रखी ID की तो वहाँ पर अगर नजदी के अंदर photocopy की दुकान नहीं तो आपको काफ़ी परिशानी का सामना करना पड़ सकता है इसलिए उस टाइम पर आपको मानसिक रूप से परिशानी नहीं हो इसके लिए एक photocopy ID की करा करके निश्चित रूप से आपको साथ में लेकर के जानी हैं इसके लावा जब आप admit card डाउनलोड कर लें तो उस admit card के उपर जो भी निर्देश दिये हुए हैं उन निर्देशों का भी आपको ध्यान पूरों के एक बार पढ़ना है ठीक है ताकि आपको हर चीज जो वो अच्छी परकार से समझ में आ जाए और आप सब ये ब्यार्थियों को मेरी तरब से सुब काम नहीं आपका जो पेपर है वो बहुत बढ़िया जाए और आप इसके अंदर उत्तिरण हो इसी उमीद के साथ में वीडियो को यहीं संपन करते हैं अगर आपने चैनल को सस्क्राइब नहीं कर रखा है तो आपसे रिक्वेस्ट है मेरी की चैनल को सस्क्राइब जरूर करें हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद